अज्ञेय, मुक्तिबोध, नरेश मेहता, धर्मवीर भारती बिल्कुल सही है इनका कालक्रम। नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, शिवमंगल सिंह सुमन, त्रिलोचन ये भी सही हैं। सियाराम शरण गुप्त, सोहनलाल द्विवेदी, श्याम नारायण पांडे, दिनकर ये भी सही हैं। भवानी प्रसाद मिश्र, त्रिलोचन, नागार्जुन और नरेश मेहता ये गलत हैं। इनमें से सबसे पहले जन्म किसका हुआ है? तो आप देखेंगे सबसे पहले नागार्जुन का जन्म हुआ और उसके बाद भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म हुआ, फिर त्रिलोचन का जन्म हुआ और अंत में नरेश मेहता। तो इस तरीके से आपका डी विकल्प गलत होगा। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? नवगीत अर्धसती के संकलनकर्ता शंभुनाथ सिंह हैं। वैरंग बेनाम चिट्ठियां रामदरस मिश्र का गीत संग्रह है। दुष्यंत कुमार को हिंदी में छायावादी के रूप में जाना जाता है। संसद से सड़क तक धूमिल की रचना है। इसमें से सी गलत होगा क्योंकि दुष्यंत कुमार को छायावादी के रूप में नहीं जाना जाता बल्कि गजलकार के रूप में जाना जाता है। गजलकार। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? आत्मजयी जो कि कुंवर नारायण की रचना है का आधार कठोपनिषद का नचिकेता प्रसंग है। आत्मजयी में नचिकेता प्रबुद्ध नई पीढ़ी का प्रतीक है। कुंवर नारायण नया प्रतीक, छायानट आजकल पत्रिका के संपादक से जुड़े थे। चक्रव्यूह रचना कुंवर नारायण का नहीं है, यही गलत होगा क्योंकि चक्रव्यूह रचना भी कुंवर नारायण का है, यहाँ पर नहीं लिखा है, इसलिए यह विकल्प आपका गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? मृतात्मा की वसीयत लक्ष्मीकांत वर्मा की रचना है। एक कंठ विस्पाई दुष्यंत कुमार की रचना है। एक कंठ विस्पाई दक्ष शिव सती आख्यान पर आधारित है। वंशी और मदल के लेखक सोम ठाकुर हैं। इसमें से गलत विकल्प होगा डी, सोम ठाकुर नहीं है इसके लेखक, बल्कि ठाकुर प्रसाद सिंह हैं। ठाकुर प्रसाद सिंह। परंपरा अर्जित किया गया सत्य होता है, जो दी गई है वह रूढ़ी है। परंपरा वह है जो व्यक्ति के विवेक के साथ संवाद करने की क्षमता रखती है। किसने कहा है? अज्ञेय, मुक्तिबोध, रामविलास शर्मा, भवानी प्रसाद मिश्र। उत्तर हो जाएगा ए, अज्ञेय ने कहा है। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? आत्मजयी, अंधा युग, संशय की एक रात मिथकीय काव्य है। हाइकू जो कि जापान की कविता है, हाइकू में तीन पंक्तियां होती हैं। हाइकू में पहली पंक्ति में पाँच, दूसरे में सात और तीसरे में पांच अक्षर होते हैं। सात गीत वर्ष डॉक्टर शंभुनाथ सिंह की रचना है। इसमें से गलत होगा डी। सात गीत वर्ष धर्मवीर भारती की रचना है, शंभुनाथ सिंह का नहीं है।
निम्न में से कौन तीसरे सप्तक के अंतर्गत नहीं है? हरिनारायण व्यास, कीर्ति चौधरी, केदारनाथ सिंह, मदन वात्स्यायन। उत्तर हो जाएगा ए, हरिनारायण व्यास। निम्न में से कौन सी कविता रामविलास शर्मा का नहीं है? चांदनी, परिणति, शारदिया, रूप छाया। उत्तर हो जाएगा डी, रूप छाया। रांगेय राघव का है रूप छाया। बल बाकी ये सारी कविताएँ आप देख रहे हैं, ये सारी कविताएँ रामविलास शर्मा की हैं। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? मुक्तिबोध ने त्रिलोचन को अवध का किसान कवि कहा है। त्रिलोचन का एकमात्र अवधिकृत अमोला है। फूल नाम है एक काव्य संग्रह त्रिलोचन शास्त्री का है। राह के दीपक काव्य संग्रह भी त्रिलोचन शास्त्री का है। डी गलत होगा। राह के दीपक काव्य संग्रह रांगेय राघव का है। रांगेय राघव का है, त्रिलोचन का नहीं है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी रचना त्रिलोचन शास्त्री की नहीं है? देखिए कभी कभी यह भी पूछ लिया जाता है कि इनका मूल नाम क्या है। त्रिलोचन शास्त्री का जो मूल नाम है वह है वासुदेव सिंह। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। यहाँ पर बिंद हिमाचल कविता त्रिलोचन शास्त्री की नहीं है, शिवमंगल सिंह सुमन की है। विंध्य हिमालय शिवमंगल सिंह सुमन की कविता है। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? अंधेरे में कविता को मुक्तिबोध ने अलीगरी कहा है। नामोर सिंह ने अंधेरे में कविता को परम अभिव्यक्ति की खोज कहा है। प्रभाकर माचवे ने अंधेरे में कविता को गवर्निका इन वर्सेस कहा है। मुक्तिबोध की कविता भूल गलती की तुलना चट्टानों से की गई है। इनमें से गलत कौन सा होगा? तो डी गलत होगा। मुक्तिबोध की कविता भूल गलती की तुलना चट्टानों से की गई है, गलत है। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? मैं प्रयोगवाद का अगुआ नहीं पिछलगुआ हूँ, दिनकर ने कहा। प्रगतिवाद समाजवाद का ही साहित्यिक अभिव्यक्ति है, डॉक्टर नगेंद्र ने कहा। नामोर सिंह नई कविता को प्रयोगवाद का छद्म रूप मानते हैं। विक्षुब्ध बुद्धि के मार्ग स्वर निराला की कविता है। इसमें से डी गलत होगा। विक्षुब्ध बुद्धि के मार्ग स्वर निराला की कविता नहीं है, बल्कि मुक्तिबोध की कविता है। अगला प्रश्न, निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? पंत ने युगवाणी में प्रगतिवाद को युग की वाणी कहा है। केदारनाथ अग्रवाल को केन का कवि कहा जाता है। अपनी पुत्री के लिए केदारनाथ ने जमुन जल तुम कविता लिखी। केदारनाथ को अपूर्वा काव्य संकलन के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यहाँ पर सी विकल्प गलत है। अपनी पत्नी के लिए उन्होंने जमुन जल तुम लिखा था, पुत्री के लिए नहीं।
बाकी आप लोगों का रिवीजन कैसा चल रहा है ज़रूर एक बार कमेंट करके बताएँ और यह प्रश्न आप लोगों के लिए कितना उपयोगी है, अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर व्यक्त करें। इससे पिछले जो दो वीडियो हैं उन्हें आप देख लें और इसे आप देख ही रहे हैं तो इस तरीके से आपका रिवीजन बहुत अच्छा हो जाएगा। और इसीलिए वीडियो मैंने पब्लिश किया है कि हमारे बहुत सारे व्यूअर इंतज़ार करते रहते हैं। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? नागार्जुन की पहली हिंदी कविता राम के प्रति है। राम के प्रति कविता हंस पत्रिका में छपी। खिचड़ी विप्लव हमने देखा नागार्जुन का काव्य संग्रह है। पुरानी जूतियों का कोरस नागार्जुन की रचना है। इनमें से गलत होगा बी, क्योंकि राम के प्रति कविता हंस पत्रिका में नहीं छपी थी, बल्कि विश्वबंधु पत्रिका में छपी थी, जो कि लाहौर से प्रकाशित होती थी। विश्वबंधु पत्रिका। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? सिंदूर तिलकित भाल नागार्जुन की प्रणयपरक रचना है। नागार्जुन की कविता भस्मांकुर में कृष्ण व राधा के संबंधों का वर्णन है। भस्मांकुर कविता में बरवई छंद का प्रयोग किया गया है। नागार्जुन दीपक पत्रिका के संपादक भी रहे हैं। इसमें से गलत होगा बी। नागार्जुन की कविता भस्मांकुर में कृष्ण और राधा नहीं, बल्कि शिव पार्वती के संबंधों का वर्णन है, राधा कृष्ण का नहीं। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? प्रगतिवाद के आदि प्रवर्तक कार्ल मार्क्स हैं। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद प्रगतिवाद का आधार है। प्यासी पथराई आँखें नागार्जुन की रचना है। वसंत में प्रसन्न हुई पृथ्वी त्रिलोचन की रचना है। इसमें से आपका गलत होगा डी। वसंत में प्रसन्न हुई पृथ्वी त्रिलोचन का नहीं, बल्कि केदारनाथ की रचना है। केदारनाथ जी की कविता है। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? शमशेर बहादुर को बहादुर को कवियों का कवि कहा जाता है। अज्ञेय की कविता चिंता का विषय प्रेम है। अज्ञेय की प्रसिद्ध व्यंग रचना हियहारिल है। अज्ञेय की रचना बावरा अहेरी की आरंभिक पंक्तियों पर उमर खय्याम की रुबाइयों का प्रभाव है। इसमें से सी गलत होगा, क्योंकि अज्ञेय की प्रसिद्ध व्यंग्यात्मक जो कविता है, जो रचना है, वह हिय हारिल नहीं है, बल्कि प्रसिद्ध व्यंग्यात्मक रचना है सांप। अगला प्रश्न, निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? नकेनवाद प्रयोगवादी काव्यधारा के लिए प्रयुक्त हुआ। नकेनवाद महाराष्ट्र के पाँच कवियों के नाम पर है। गोविंद शर्मा ने नई कविता को प्रयोगवाद का विकसित रूप माना। प्रगतिवादी काव्य सृष्टि वर्ग चेतना प्रधान है। इसमें से बी विकल्प आपका गलत है। नकेनवाद महाराष्ट्र नहीं, बल्कि बिहार के तीन कवियों, पाँच कवि नहीं, तीन कवियों बिहार के पाँच नहीं बल्कि तीन कवियों के नाम पर रखा गया है और वह है नलिन विलोचन शर्मा, केसरी कुमार और नरेश मेहता। ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है कि नकेनवाद में कौन शामिल नहीं है, तो इन तीन नामों को अगर आपको पता है अच्छी बात है, नहीं पता है तो लिख लें। नलिन विलोचन शर्मा, केसरी कुमार, नरेश मेहता। अगला प्रश्न देखें। प्रगतिवादी लेखक संघ की स्थापना लंदन में मुल्कराज आनंद व सज्जाद जहीर के प्रयास से हुआ था। वहीं लखनऊ के 1936 के प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता प्रेमचंद जी ने की थी। लेकिन प्रगतिवाद के जन्म में किसका योगदान रहा है? छायावादी रोमानियत एवं पलायनवादी प्रकृति का, मार्क्सवादी प्रभाव का, प्रगतिशील लेखक संघ का। विकल्प है एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन, तीनों का प्रभाव रहा है या तीनों का योगदान रहा है। प्रगतिवाद के अंतर्गत कौन सा विचार अमान्य है? आपका उत्तर हो जाएगा बी, रूपवाद अमान्य है। बाकी प्रगतिवाद में यथार्थवाद को मान्यता है, पदार्थवाद को मान्यता है और समाजवाद को मान्यता है। निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? नागार्जुन का वास्तविक नाम वैद्यनाथ मिश्र था। नागार्जुन जी ने दीपक और विश्वबंधी विश्वबंधु पत्रिका का संपादन किया था। हिंदी में नागार्जुन तथा मैथिली में यात्री उपनाम से लेखन कार्य किया है। मैथिली कविता पत्रहीन नग्नगाछ के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। इसमें से गलत होगा आपका डी। पहली चीज तो नागार्जुन जी को कभी भी कोई ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला ही नहीं है। और मैथिली कविता पत्रहीन नाग नग्नगाछ की अगर बात करें तो इसके लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। बालकृष्ण शर्मा नवीन की कौन सी रचना 1918 ईस्वी में प्रतिभा पत्रिका में प्रकाशित हुई, जिसका अन्य नाम जीव ईश्वर वार्तालाप भी है? उत्तर होगा आपका ए। उनके कविता का नाम है आह्वान। ये 1918 ईस्वी में प्रतिभा पत्रिका में प्रकाशित हुई थी और इसी का दूसरा नाम है जीव ईश्वर वार्तालाप। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी प्रवृत्ति प्रयोगवाद की है? समसामयिक जीवन का यथार्थ चित्रण, घोर अहमनिष्ठ व्यक्तित्व, विरोध का विद्रोह का स्वर, लघु मानव की प्रतिष्ठा, अनास्थावादी तथा संशयात्मक स्वर, आस्था तथा भविष्य के प्रति विश्वास। आपका उत्तर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। ये सभी के सभी प्रवृत्तियाँ प्रयोगवाद की हैं। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, क्योंकि इस पर प्रश्न खूब पूछे जाते हैं परीक्षा में। केदारनाथ सिंह के लिए, केदारनाथ सिंह के किस कविता में माँ का त्याग और परिवार की सुरक्षा के प्रति समर्पण चित्रण चित्रित है? उत्तर हो जाएगा सी, सुई और धागे के बीच में।
निम्न में से किसकी कविताओं में छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद तीनों की समान रूप से स्वीकृति है? शमशेर बहादुर सिंह, जगदीश गुप्त, रामदरस मिश्र, नरेश मेहता। उत्तर हो जाएगा ए, शमशेर बहादुर सिंह। निम्न में से नई कविता की विशेषता कौन सी है? जीवन के प्रति आस्थावान होना, परंपरागत मान्यताओं का विरोध, नया सौंदर्य बोध, ईश्वर में आस्था और असंशय की स्थिति। यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा पहला, एक, दो और तीन सही है, चौथा गलत है। चौथा गलत इसलिए है कि ईश्वर में आस्था और संशय की स्थिति है, ना कि असंशय, इसलिए आपका चौथा गलत होगा। नई कविता का केंद्र बिंदु क्या है? तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा डी, लोक जीवन की अभिव्यक्ति ही नई कविता का केंद्र बिंदु है। अगला प्रश्न, नई कविता को बिंब प्रधान किसने कहा है? उत्तर हो जाएगा बी, शंभुनाथ सिंह ने कहा है। उत्तर होगा बी, शंभुनाथ सिंह ने कहा है। राम मनोहर लोहिया के प्रति मेरी प्रतिनिधि कविता किसकी है? कुंवर नारायण, मुक्तिबोध, रघुवीर सहाय, रामदरस मिश्र। उत्तर हो जाएगा सी, रघुवीर सहाय। सहज कविता आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? रविंद्र भ्रमर, सलील गुप्त, लक्ष्मीकांत वर्मा, जगदीश चतुर्वेदी। उत्तर हो जाएगा ए, रविंद्र भ्रमर सहज कविता आंदोलन के प्रवर्तक थे। निम्न काव्य संग्रह और लेखक का बेमेल जोड़ा कौन सा है? इतिहास हंता जगदीश चतुर्वेदी, अपनी केवल धार अरुण कमल, नेपथ्य में हंसी राजेश जोशी, बची हुई पृथ्वी चंद्रकांत देवताले। उत्तर हो जाएगा आपका डी, बची हुई पृथ्वी लीलाधर जगूड़ी की है, चंद्रकांत देवताले का नहीं है। निम्न में से किस रचना को साहित्य अकादमी पुरस्कार नहीं मिला है? तो यहाँ पर मैंने रचनाकार का नाम भी लिख दिया है, अकाल में सारस केदारनाथ सिंह का है, इसे भी मिला है। सतरंगे पंखों वाली नागार्जुन की जो रचना है इसे साहित्य अकादमी पुरस्कार नहीं मिला है। दो पंक्तियों के बीच राजेश जोशी का है, इसे भी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। मैं वक्त के हूँ सामने गिरिजा कुमार माथुर का है, इसे भी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। सिर पर जूता पैर में टोपी जो व्यंग्यात्मक कविता है वह किसकी है? आपका उत्तर हो जाएगा डी, लक्ष्मीकांत वर्मा का है। सिर पर जूता पैर में टोपी, देखिए उल्टा कहा गया, व्यंग्यात्मक कविता, इसीलिए मैंने कहा कि जो व्यंग्यात्मक कविता है ये किसकी है? लक्ष्मीकांत वर्मा की।
मेपल, स्वप्नभंग, अनुरक्षण काव्य रचनाएँ किसकी हैं? प्रभाकर माचवे, राजेश जोशी, शमशेर बहादुर, दिनकर। उत्तर हो जाएगा ए, प्रभाकर माचवे। माया दर्पण कविता किसकी है? धूमिल, श्रीकांत, धर्मवीर भारती, दुष्यंत कुमार। उत्तर हो जाएगा बी, श्रीकांत वर्मा। दिनकर ने किसके लिए कहा है कि दूसरों के लिए किराए पर ये आँसू बहाने वालों के बीच यह एक ऐसा कवि है जो सचमुच अपनी पीड़ा से रो रहा है? मतिराम, घनानंद, जायसी, रहीम। उत्तर हो जाएगा बी, घनानंद। लक्षण का विस्तृत मैदान खुला रहने पर भी हिंदी कवियों ने इसके भीतर बहुत कम पैर बढ़ाया। एक घनानंद ही ऐसे कवि हैं जिन्होंने इस क्षेत्र में अच्छी दौड़ लगाई। किसका कथन है? रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नगेंद्र, बच्चन सिंह, हजारी प्रसाद द्विवेदी। उत्तर हो जाएगा ए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। देखिए, सारी चीज़ आप हिंदी साहित्य का जब इतिहास पढ़ेंगे कि किसके बारे में रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी इतिहास पढ़ेंगे तो सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएँगी। हमारे जो पेड बैच इस समय चल रहा है उसमें इकाई एक चल रहा है, जिसमें हिंदी भाषा लगभग समाप्त हो गया, लगभग क्या पूरी तरीके से समाप्त हो गया। वर्णमाला चल रहा है, यानी व्याकरण चल रहा है, व्याकरण में वर्णमाला हो गया, लिंग, वचन, कारक, वाच, अव्यय, ये सारी चीज़ करा दी गई है। आज संधि और समास की कक्षा है, तो संधि और समास की कक्षा होगी और फिर उसके बाद कल से हम लोग आ जाएँगे हिंदी साहित्य के इतिहास में इकाई दो शुरू करेंगे कल से। यदि आप ज्वाइन करेंगे तो इकाई एक का जितना वीडियो लेक्चर पीडीएफ आपका छूट गया वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएँगी। तो चलिए शुरू करते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं अब। निम्न में से किसने निराला में बौद्धिक उन्मेष बताया है? उत्तर हो जाएगा आपका सी, नंदुलारे वाजपेयी। निराला को किसने क्या कहा है का बेमेल जोड़ा कौन सा है? क्रांतिकारी कवि मुक्तिबोध, महाप्राण निराला गंगा प्रसाद पांडे, काव्य का देवता विशंभर मानव, बहुवस्तु स्पर्शनीय प्रतिभा का साहित्यकार रामचंद्र शुक्ल। यहाँ पर उत्तर हो जाएगा आपका ए, क्रांतिकारी कवि। किसने कहा है? तो मुक्तिबोध ने नहीं कहा है, डॉक्टर बच्चन सिंह ने कहा है। लिखना चाहे आप लिख लें, डॉक्टर बच्चन सिंह। बांधो ननाव इस ठाव बंधु कविता में किसका चित्रण है? देखिए, सारी कविताएँ पूरा विस्तृत पढ़ा दी गई हैं। इस समय सिर्फ और सिर्फ प्रश्नों के माध्यम से रिवीजन कराया जाता है। हमारे यहाँ का जो शेड्यूल है वो ये होता है कि सुबह जिस टॉपिक पर आपको पीडीएफ नोट्स देंगे उसी टॉपिक पे दोपहर में ढाई बजे आपको डिस्क्रिप्टिव वीडियो लेक्चर देंगे, यानी जिसमें पॉइंट टू पॉइंट समझाया जाता है, विस्तृत समझाया जाता है और फिर उसी पर आधारित रात में नौ बजे लाइव कराया जाता है।
आपको अलग से ना मैटर खरीदने की ज़रूरत होती है, ना अलग से पढ़ने की ज़रूरत होती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि अगर आप हमारे यहाँ ज्वाइन करते हैं तो लगातार आपको कक्षाएँ करनी पड़ेगी, सप्ताह में कोई छुट्टी नहीं होगी और अलग से कोई भी मैटर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सब विस्तृत कराया गया है, सिर्फ रिवीजन कराया जा रहा है इस समय। देखें, बांधो न नाव इस ठाव कविता में किसका चित्रण है? एक गरीब और बेसहारा महिला का, एक निस्सहाय युवती जो विधवा थी, एक चतुर बुद्धिमान और तर्कशील महिला का, एक ऐसी महिला जो प्रेम में अर्ध पागल अवस्था में है। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा, यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा एक सौ बानबे में सी, एक चतुर बुद्धिमान और तर्कशील महिला का। एक सौ बानबे का उत्तर आपका सी होगा। अगला प्रश्न देखें, सोचा मन में वह शकुंतला पर पाठ अन्य यह अन्य कला। उपरोक्त पंक्ति किस कविता की है? सरोज स्मृति, जूही की कली, असाध्य वीणा, राम की शक्ति पूजा। उत्तर हो जाएगा आपका पहला, यह सरोज स्मृति की पंक्ति है जहां पर सरोज की तुलना शकुंतला से की गई है, शकुंतला से की गई है, क्योंकि सरोज भी ननिहाल में रहती है, शकुंतला का भी लालन पालन ननिहाल में ही हुआ था, तो वहीं उसी को लेकर, उसी विषय वस्तु को लेकर यहाँ पर बताया गया है कि सोचा मन में वह शकुंतला पर पाठ अन्य वह अन्य कला। अगला प्रश्न देखें, सरोज स्मृति की पंक्ति जो ये दी गई है कि मूंदे दृगवर महामरण, इसका अर्थ क्या है? उत्कृष्ट मौत, अंतिम सत्य, जीवन संध्या, निकृष्ट मौत। आपका उत्तर हो जाएगा बी, अंतिम सत्य, जो कहा गया मूंदे दृगवर महामरण। तो जो विस्तृत कराया गया वहां पर ये सारी चीजें पूरी विस्तृत आपको बताई गई हैं। अब यहाँ पर सिर्फ प्रश्नों के माध्यम से आप रिवीजन करें। रसविद तु गह, यानी गह मतलब गाना, गाने के लिए कहा गया है कि आप गाइए। रसविद तु गह, यह कथन असाध्य वीणा में किसके लिए कहा गया है? अब कुछ लोग तुरंत अगर ऐसा प्रश्न आएगा तो कहेंगे प्रियंवद के लिए कहा गया कि आप गाइए, प्रियंवद को कहा जा रहा है, लेकिन नहीं, प्रियंवद जब मौन साधना करता है और वीणा को अपने पास लेकर बैठता है, फिर वहां पर वो किरीट वृक्ष को संबोधित करता है जिससे वीणा बनी हुई है, उसके लिए कहा गया कि रसविद तू गा। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा ए। महादेवी वर्मा का एकांकी जीवन ही उनकी वेदना का मूल प्रेरक है, कथन किसका है? यहाँ पर उत्तर हो जाएगा आपका ए, डॉक्टर नगेंद्र का यह कथन है। देखिए, कविता जो आपके पाठ्यक्रम में है, अगर उनकी पंक्तियां आपको याद हैं तो बहुत अच्छे से सारे प्रश्न आप कर लेंगे।
निराला के किस रचना की भूमिका जयशंकर प्रसाद ने लिखा है? अनामिका, परिमल, गीतिका, अनिमा। उत्तर हो जाएगा आपका सी, गीतिका। गीतिका की भूमिका जयशंकर प्रसाद ने लिखा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किसके लिए कहा कि अज्ञात प्रिय की ओर इशारा करने के अतिरिक्त इन्होंने जगत के अनेक प्रस्तुत रूपों और व्यापारों को भी अपने सरल भावनाओं के रंग में देखा है? आपका उत्तर हो जाएगा ए, महादेवी वर्मा के लिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने यह कथन कहा है। परिमल का कवि वेदना का कवि होकर नहीं रह जाता, वह प्रेम और सौंदर्य का कवि हो जाता है। किसने कहा है? उत्तर हो जाएगा आपका ए, डॉक्टर रामविलास शर्मा ने कहा है। अंधेरे में का रक्तालोक पुरुष कोई और नहीं, कामायनी का मनु है। किसने कहा है? रामविलास शर्मा, शंभुनाथ, नामवर सिंह, निर्मला जैन। उत्तर हो जाएगा ए, डॉक्टर रामविलास शर्मा ने कहा है। मुझे प्रोफेसरों के बीच में छायावाद सिद्ध करना पड़ेगा। कथन किसका है? निराला, महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत। यहाँ पर भी उत्तर हो जाएगा आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अगला प्रश्न देखें। भूल गलती कविता में किसे बेखौफ नीली बिजलियों को फेंकता बताया गया है? सेनापति, भूल, गलती, ईमान। उत्तर हो जाएगा आपका ईमान। यहाँ पर ईमान को बताया गया है। भूल गलती कविता के बारे में असत्य विकल्प कौन सा है? लोहे के बने रक्षा कवच को अब मिट्टी की तरह हो गया है बताया गया। बादशाह में भी पुरानी अकड़ नहीं है, अब वो रेत की तरह भुरभुरी है। बादशाही व्यवस्था की तुलना सांप से की गई है। बादशाही के दिन आज भी वही धाक दिखा रही है, गलत है। यहाँ पर डी विकल्प गलत होगा, क्योंकि बादशाही की धाक अब वैसी नहीं रही। बादशाही की धाक अब अब सन्नाटे की तरह खोखली हो गई है, यह बताया गया है। अगला प्रश्न, निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है? सतपुड़ा के जंगल कविता में गोंड जनजाति का भी जिक्र है। सतपुड़ा के जंगल कविता में होली त्योहार का भी उल्लेख है। धूमिल की कविता अकाल दर्शन संसद से सड़क तक में संकलित है। इनमें से कौन सा सही है? आपका उत्तर होगा डी, एक दो तीन, तीनों सही है। यहाँ पर जो स, स, सतपुड़ा के जंगल है, भवानी प्रसाद मिश्र की जो कविता है, सतपुड़ा के जंगल में गोड़ जनजाति का जिक्र है। देखिए, मैं इसीलिए कहता हूँ कि पंक्तियाँ आप लोग जरूर ध्यान रखें। गोड़ जनजाति का बिल्कुल जिक्र है। पंक्तियाँ आप खुद देखें कि इन वनों के खूब भीतर चार मुर्गे चार तीतर पाल कर निश्चिंत बैठे, विजन वन के बीच बैठे, झोपड़ी पर फूस डाले, गोड़ तगड़े और काले। वहीं सतपुड़ा के जंगल में आप देखेंगे होली त्योहार का भी उल्लेख है कि जब की होली पास आती, सरसरासी सरसराती घास गाती और महुए से लपकती मत करती बास आती, गूंज उठते ढोल इनके गीत इनके बोल इनके, सतपुड़ा के घने जंगल नींद में डूबे हुए ऊँघते अनमने जंगल। अभी जो पंजाब असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा हुई है वहाँ भी पूछा गया, नींद शब्द को पूछ लिया गया कि सतपुड़ा के जंगल किस में डूबे हुए हैं, तो नींद में डूबे हुए हैं, नींद में डूबे हुए से। तो अगर पंक्तियाँ आपको याद रहती हैं तो बहुत सारे प्रश्न आप बहुत ही आसानी से कर लेते हैं। नागार्जुन सही अर्थों में भारतीय मिट्टी से बने आधुनिकतम कवि हैं, किसने कहा है? उत्तर हो जाएगा बी, शैलेंद्र चौहान ने कहा है। नागार्जुन ने कालिदास कविता में कालिदास के किस रचना का उद्धरण नहीं दिया है? रघुवंशम, कुमार संभवम, मेघदूत, ऋतुसंहार। आपका उत्तर हो जाएगा डी, ऋतुसंहार। आप लोगों ने नागार्जुन की कविता जो आपके पाठ्यक्रम में कालिदास है, मुझे लगता है कि आप लोगों ने इसे पढ़ा होगा, बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। और आप देखेंगे कि अगर हम रघुवंशम की बात करें, यहाँ पर जो रघुवंशम लिखा हुआ है, अगर इस रघुवंशम की बात करें तो आप देखेंगे कि ये जो उद्धरण लिया गया कि कालिदास सच सच बतलाना इंदुमती के मृत्यु शोक से आज रोया या तुम रोए थे, ये रघुवंशम का ही तो है। कुमार संभवम की अगर बात करें तो शिव जी की तीसरी आंख से निकली हुई महाज्वाला से घृत मिश्रित सूखी समिधा सम कामदेव जब भस्म हो गया, ये पंक्ति किससे है? कुमार संभवम से है। वहीं अगर मेघदूत से आप बात करें तो वर्षा ऋतु के स्निग्ध भूमि का प्रथम दिवस आषाढ़ मास का, तो ये जो पंक्ति है वो मेघदूत की है, ऋतु संहार से नहीं लिया गया है। कोई भी ऋतु संहार से पंक्तियां नहीं ली गई हैं। तो यहाँ पर किस किस रचना के उद्धरण नहीं है, आपका उत्तर होगा डी, ऋतु संहार। इसीलिए आपको समझाते हैं बार बार। अब कुछ लोग कहते हैं कि सर आप वीडियो में बोलते जाता है एक्स्ट्रा चीज़ें, भाई एक्स्ट्रा बोलने से मैं अपने घर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने स्वार्थ की बात नहीं कर रहा हूँ, आप ही लोगों को समझा रहा हूँ और आप ही लोगों के लिए वीडियो पब्लिश किया गया है। और आप जितना आगे बढ़ेंगे, आपका भविष्य जितना उज्जवल होगा, उतना ही मेरा होगा और कहीं उससे ज़्यादा होगा। उसका कारण यही है कि आप जब अच्छे होंगे तभी आप दूसरे को कहेंगे नहीं सर के वहाँ जाइए। किस तरीके से पढ़ाया जाता है सारी चीज़ें आप लोग जान रहे हैं, तो इसीलिए मैं समझाता हूँ आप लोगों को। रति का क्रंदन सुन आंसू, रति का क्रंदन सुन आंसू से तुमने ही तो दृग धोए थे, कालिदास सच सच बतलाना रति रोई या तुम रोए थे। उपरोक्त पंक्ति में रति कौन है? कामदेव की पत्नी, शिव की पत्नी, अज की पत्नी, यक्ष की प्रियतमा कौन है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, कामदेव की पत्नी। भाई रघुवंशम से अज और इंदुमती प्रसंग लिया गया, वहीं कुमार संभवम से कामदेव रति का प्रसंग लिया गया। मेघदूत में आप देखेंगे तो विरह और उसका यक्ष और उसका विरह है। तो यहाँ पर जो भी चीजें आपको बताई जा रही हैं उस पर आप ध्यान दें। कालिदास की कविता इन्हीं प्रसंगों पर आधारित है। आप देखेंगे रघुवंशम, कुमार संभव, मेघदूत, इन तीनों को लघुत्रयी के नाम से जाना जाता है। ऋतु संहार जो रचना है, ऋतु संहार का नाम आपने सुना है, उसमें छह सर्ग एक सौ चौवालीस श्लोक हैं और ग्रीष्म से वसंत तक छह महीने की चर्चा है ऋतु संहार में। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर इसे आप जानेंगे तो आपके लिए ही अच्छा रहेगा। जैसे मैनेजर पांडे का नाम आपने सुना होगा, उन्होंने नागार्जुन को जन कवि कहा है। तो ये बहुत सारे तथ्य आप लोगों को बताए जाते हैं। और इसके बाद कल आपको जो वीडियो मिलेगा, कमेंट जरूर करिएगा, कमेंट करिए, अपनी प्रतिक्रिया जरूर व्यक्त करिए। फिर आपको चौथा पार्ट भी कल हम आपको देंगे इसी कविता पर आधारित, जिससे आपका रिवीजन हो सके। बाकी अगर आप नया बैच ज्वाइन करना चाहते हैं जो हमारे यहाँ चल रहा है, तो इस नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके फीस और सारी जानकारी ले लें। सौ प्रतिशत ये मेरी गारंटी होगी कि जितना आपको पढ़ाया जाए, अगर आप प्रतिदिन उसको फॉलो करते हैं, प्रतिदिन आप पढ़ते हैं, तो अलग से कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ना अलग से कोई मैटर खरीदना है। अगर परीक्षा में मेरे द्वारा पढ़ाए हुए पूरे पाठ्यक्रम से आपके क्वालिफाई करने भर का प्रश्न नहीं मिलता है, फिर आप मुझसे कहें मैं आपकी पूरी फीस वापस कर दूंगा। इतनी गारंटी के साथ ये चीज़ें कही जा रही हैं। उसका कारण यही है कि आप देखेंगे एक एक तथ्य उठाया जाता है वीडियो में, जो अलग से आपको बताया, जैसे मैंने अभी बताया मैनेजर पांडे ने नागार्जुन को जनकवि कहा, भले ही इस पीडीएफ में नहीं, लेकिन मैंने बताया। तो इन चीज़ों पर भी आपको गौर करना, अगर आपको आता है अच्छी बात है, नहीं आता आप उसे लिखिए। तो बाकी हम लोग फिर मिलेंगे, लेकिन कमेंट जरूर करिएगा। आपने वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। बाकी रात में नौ बजे लाइव कक्षा में अपने पेड मेंबर्स के साथ हम लोग फिर मिलेंगे।